थानाधिकारी ने माफी मांगी तो निपटा धक्का मुक्की मामला। महेश पेड़ीवाल को धक्का देने वाले पुलिसकर्मी पर कार्यवाही की मांग बरकरार। श्रीगंगानगर में नगर परिषद चुनाव के दौरान भाजपा जिला उपाध्यक्ष महेश पेड़ीवाल के साथ पुरानी आबादी पुलिस थाने के प्रभारी द्वारा धक्का मुक्की करने का मामला शनिवार को मध्यस्थता से निपट गया। वार्ता के दौरान थाना प्रभारी रणजीत सेवदा ने खेद जताया, जिसके बाद दोनों पक्षों ने गिले शिकवे दूर किए। भाजपा नेता जयदीप बिहानी के घर पर आज सुबह हुई वार्ता में दोनों पक्षों के लोग मौजूद रहे। इनमें माकपा के पूर्व विधायक हेतराम बेनीवाल, कांग्रेस नेता अशोक चांडक, जयदीप बिहानी, महेश पेड़ीवाल, व्यापार मंडल अध्यक्ष तरसेम गुप्ता, पृथ्वीपाल सिंह संधू, एडवोकेट भूरामल स्वामी, उदयपाल झाजड़िया, संतवीर सिंह चहल और रमजान अली चौपदार व महिला सेल से सीओ राहुल यादव, सदर एसएचओ राजेश सिहाग और पुरानी आबादी थानाधिकारी रणजीत सेवदा सहित अन्य लोग मौजूद रहे। जयदीप बिहानी ने बताया कि वार्ता के दौरान पुलिसकर्मी रणजीत सेवदा ने कहा कि अनजाने में उनसे भूल हो गई, अगर इससे पेड़ीवाल जी की भावना को ठेस पहुंची है तो वे सॉरी फील करते हैं। इसके बाद महेश पेड़ीवाल ने भी मामले को खत्म करते हुए कहा कि अगर मौके पर समझदारी से काम लिया जाता तो बात इतनी नहीं बढ़ती। इस दौरान जयदीप बिहानी ने कहा कि चूंकि एसपी हेमंत शर्मा पूर्व में ही घटनाक्रम के लिए व्यक्तिगत तौर पर खेद जता चुके हैं, इसलिए विवाद को यहीं खत्म करना आवश्यक है। लेकिन जिन दो पुलिसकर्मियों ने महेश पेड़ीवाल को धक्का मारते हुए उनसे दुर्व्यवहार किया, उनके खिलाफ कार्यवाही होनी चाहिए, उन्हें लाइन हाजिर किया जाए। इसके लिए बैठक में मौजूद अशोक चांडक ने बिहानी को आश्वस्त करते हुए कहा कि दोषी पुलिसकर्मियों पर कार्यवाही के लिए वे जिला प्रभारी मंत्री गोविंद डोटासरा से बातचीत करेंगे। अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।